हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको सोलर एनर्जी के बारे में बताया था कि जो हमारे Solar panels हैं वो किस तरह इस एनर्जी को अब्जॉर्ब कर कर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, ये solar cells कैसे बनते हैं, क्या है इनका वर्किंग प्रिंसिपल, ये सब कुछ मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, वहां जाकर आप इसको देख सकते हैं। उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज की मेरी वीडियो उसी का सेकंड पार्ट है, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो Solar panels है ये कितने तरह के सिस्टम पर काम करते हैं। अगर दोस्तों आप भी ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में एंड तक। मेरा नाम है गुरप्रीत, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ThinkAny. चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बेसिकली जो ये हमारे Solar panels होते हैं ये तीन तरह के सिस्टम पर काम करते हैं। आज ऑन द डेट ये तीन तरह के सिस्टम ही आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे जिसके ऊपर ये पैनल्स काम करते हैं। जो फर्स्ट वन है वो है ऑफ ग्रिड, जो सेकंड वन है वो है ऑन ग्रिड, और जो थर्ड वन है उसको कहते हैं हाइब्रिड सोलर सिस्टम। इन तीन तरह के सोलर सिस्टम के ऊपर ही काम करते हैं हमारा Solar panel. आज का टॉपिक जो है वो मैं ऑफ ग्रिड को ही लूंगा, क्योंकि अगर मैं तीनों टॉपिक आज ही क्लियर करूंगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहता, इसलिए आज मैं ऑफ ग्रिड जो सोलर सिस्टम है उसी को इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। तो दोस्तों पहले देख लेते हैं off grid solar system का वर्किंग प्रिंसिपल्स क्या है। दोस्तों जैसा कि आपको इसके नाम से ही पता लग रहा होगा, ऑफ ग्रिड यानी कि जो हमारे घरों में बाहर से इलेक्ट्रिसिटी की कनेक्टिविटी होती है, इस सिस्टम के अंदर हमें उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए इसे off grid solar system कहते हैं। इसके अंदर ये बेसिकली मार्केट में दो तरह के सिस्टम तो आपको मिलते हैं, जिनके सिस्टम inverter पुराने लगे हुए हैं वो एक charge controller लगाकर भी इसको यूज़ कर सकते हैं, और जो अब नए परचेस कर रहे हैं वो सीधा जो inverter लेंगे उसमें charge controller लगा होता है। अब ये charge controller क्या काम करता है, तो बेसिकली यही एक पार्ट है जो आपकी सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर कर डीसी करंट में कन्वर्ट करता है। अब ये डीसी करंट बैटरी चार्ज करने के लिए भी यूज़ हो सकता है और inverter को कनेक्टिविटी देने के लिए भी यूज़ हो सकता है, और inverter इस दोनों जगह से अपना लोड लेकर डीसी को एसी में कन्वर्ट कर कर आपका लोड चलाते हैं। अब जो पुराने इन्वर्टर्स हैं उसमें इस तरह का पार्ट लगाकर आप इसको चला सकते हैं, और जो नए हैं उसके अंदर आपको सीधा inverter लगाना है और सारी वायर्स आपकी चाहे batteries की हो चाहे सोलर्स की हो वो आपके उसी सिस्टम के अंदर उसी inverter के अंदर कनेक्ट होकर आपका जो लोड है उसको चलाएंगी। अब आगे दोस्तों इस वर्किंग प्रिंसिपल के बाद मैं आगे आपको ये बताना चाहूँगा जो off grid solar system है इसको मैंने पांच टॉपिक्स में डिवाइड किया है। आप इन पांच टॉपिक्स के ऊपर या पांच पॉइंट्स के ऊपर आप जज कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा सोलर सिस्टम बेस्ट रहेगा, आपकी एप्लीकेशन के हिसाब से कौन सा सोलर सिस्टम बेस्ट रहेगा। जो फर्स्ट टॉपिक है वो है फीचर, जो सेकंड है वो कंपोनेंट, जो थर्ड है बेनिफिट, फोर्थ है एप्लीकेबिलिटी और फाइव है ड्रॉबैक। इन पांचों के अंदर आप फिल्टर कर सकते हैं और जज कर सकते हैं आपके लिए कौन सा सिस्टम बेटर रहेगा। आइए आप स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहले चलते हैं इसके फीचर्स की तरफ। अब जो off grid solar system है, जो इसके फीचर्स हैं उसके अंदर जो फर्स्ट वन आता है वो आता है इसकी कंप्लीटली इंडिपेंडेंट। ये पूरा का पूरा इंडिपेंडेंट है, यानी कि आप चाहे कहीं भी इसको लगा सकते हैं, जहाँ पर आपकी इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्टिविटी नहीं है वहाँ पर आप इसको बड़े ईजी तरीके से लगा सकते हैं। सेकंड है लॉन्ग लाइफ, कि ये काफ़ी लंबे समय तक आपका आराम से चल जाता है और ये हैसल फ्री, यानी किसी तरह की परेशानी नहीं है, परेशानी रहित है। तो ये इसके मेन फीचर्स हैं। अब आइए आगे चलते हैं। आगे आप देखते हैं जो off grid solar system है इसके अंदर कंपोनेंट्स कौन कौन से यूज़ होते हैं। तो बेसिकली फर्स्ट वन तो आपका Solar panels होगा, क्योंकि हम सोलर की बात कर रहे हैं तो इसके बिना तो हो ही नहीं सकता। तो फर्स्ट वन होता है Solar panels. सेकंड होता है इसमें बैटरी बैंक, जो आपका रात की कनेक्टिविटी के लिए होता है या जिसको चार्ज करेंगे जब ग्रिड नहीं है तो आप कैसे यूज़ करेंगे। थर्ड वन है charge controller, अगर जिनके पुराने inverter है उसके लिए charge controller चाहिए। और लास्ट है inverter, अगर जो आप न्यू ले रहे हैं तो वो inverter. बेसिकली अब जो आप लेटेस्ट आज के टाइम में लेने जाएंगे तो आपको ये तीन कंपोनेंट चाहिए ऑफ ग्रिड के लिए, एक inverter, एक बैटरी बैंक और एक आपका Solar panel. अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब आगे ये देखते हैं कि जो ये वाला सिस्टम है हमारा, ये बेनिफिट्स क्या क्या देता है हमें। ये सबसे मेन पॉइंट है, क्योंकि अगर कोई भी सोलर सिस्टम लगाता है तो सबसे पहले इसीलिए लगाता है कि उसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो बेनिफिट में सर सबसे पहला इसका जो बेनिफिट है वो है नो इलेक्ट्रिसिटी बिल। अगर आप off grid solar system लगाते हैं तो आपका बिल बिल्कुल ज़ीरो आएगा, क्योंकि दिन में तो सोलर से आपकी लाइट चलेगी और शाम के या रात के टाइम आपका जो बैटरी बैंक है वो जितना बड़ा आप लगाएंगे उतना आपको बैकअप मिलेगा। तो आप दोनों पॉइंट दिन और रात को जब आप यूज़ करेंगे तो आपका जो ग्रिड से इलेक्ट्रिसिटी की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए आपका बिल ज़ीरो आएगा। और हाई रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, बिल्कुल अगर आपका बिल नहीं आएगा तो आपकी जितनी इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर आपको जो रिटर्न आएगा वो हाईली आएगा, काफ़ी ज़्यादा आएगा। और जो थर्ड वन है वो है इंडिपेंडेंस। अब ये इसका ये मतलब है आप इसको कहीं भी लगा सकते हो। अगर आपका कोई ऐसा रूरल एरिया या कोई भी ऐसी जगह है जहाँ पर किसी भी तरह की कोई कनेक्टिविटी नहीं है, वहाँ भी ये इंडिपेंडेंटली तरीके से बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। अब फोर्थ वन पे आते हैं कि इसकी एप्लीकेबिलिटी क्या है, ये कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है, ये कहाँ कहाँ पर लग सकता है। तो जो फर्स्ट है ये होम और ऑफिस, चाहे घर हो चाहे आपका ऑफिस हो, ये दोनों जगह पर सुटेबल है। माइक्रो ग्रिड्स, माइक्रो ग्रिड्स का मतलब कि जहाँ पर जो आपकी बाहर के बोर्ड से इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कट्स लगते हैं या बहुत ज़्यादा लाइट जाती है या बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, वहाँ पर भी ये बहुत ईजिली तरीके से लग सकता है। थर्ड वन है इसका रूरल एरिया, जैसे कि आपका गांव या देहात का, या कई एरिया ऐसे हैं जहां पर अभी तक इलेक्ट्रिसिटी की कनेक्टिविटी नहीं है, वहां पर बड़े इजीली तरीके से लग सकता है। फिर चाहे एग्रीकल्चर सेक्टर हो, फिर चाहे आपका कंस्ट्रक्शन साइट हो, आप कहीं पर भी हो, आप इसको बड़े इजीली तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, लगा सकते हैं। अब आगे चलते हैं दोस्तों। अब आगे जो ये सोलर सिस्टम आप ये देखते हैं कि इनके ड्रॉबैक्स क्या हैं। बिल्कुल दोस्तों, अगर हम बेनिफिट देखते हैं तो हमें ये भी देखना चाहिए कि इन सिस्टम्स के ड्रॉबैक क्या हैं। अब जो फर्स्ट सबसे पहला ड्रॉबैक है कि आपको इसमें इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा करना पड़ता है।
क्यों? क्योंकि जो आपके सोलर्स हैं या जो आपके inverter हैं वो तो एक लिमिट में आपको चाहे ऑफ ग्रिड हो ऑन ग्रिड हो वो तो लगाना पड़ेगा, बट अगर आप बैकअप ज़्यादा चाहते हैं तो आपको बैटरी बैंक बहुत बड़ा लगाना पड़ेगा। जितना आपका लोड है उसके हिसाब से मल्टी मल्टीप्लाई करके आपको बैटरी बैंक लगाना पड़ेगा, इसलिए इसके अंदर इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। और उसके बाद है मेंटेनेंस रिक्वायर। अब जो आपने batteries लगाई हैं उसके अंदर आपको मेंटेनेंस भी करना पड़ेगा, वाटर भी चेक करना पड़ेगा। हर तीन से चार साल के अंदर batteries भी ख़राब होंगी, वो batteries भी आपको चेंज करनी पड़ेंगी। तो आपको मेंटेनेंस की तरफ भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। बैटरी रिप्लेसमेंट तो मैंने आपको बता ही दिया करना पड़ेगा। और आपको जगह भी थोड़ी ज़्यादा चाहिए। अगर जैसे आपने पैनल्स तो ऊपर लगा दिए, बट अगर आप ऑफ ग्रिड लगाते हैं तो बैटरी बैंक के लिए आपको नीचे भी काफ़ी जगह चाहिए। तो ये कुछ इसके ड्रॉबैक्स हैं, वो आप अपनी एप्लीकेशन के हिसाब से जज कर सकते हैं कि कौन सा आपके लिए सुटेबल रहेगा। अब इस वीडियो का मैं थर्ड और फोर्थ पार्ट भी इस टॉपिक के ऊपर लेके आऊँगा, ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम और हाइब्रिड सोलर सिस्टम। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो please like, share, subscribe my channel. मिलते हैं ऐसी और अमेजिंग वीडियो के साथ next time. Thank you, good bye, जय हिंद।